Hello everyone, welcome to my YouTube channel. Jharkhand GK के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने वाले हैं यहाँ पर, और आज का जो हमारा टॉपिक है ये मुंडा जनजाति से है, ठीक है। इससे पहले हम लोगों ने संथाल जनजाति, उसके बाद उरांव जनजाति के क्वेश्चंस को कवर किया है और सारे के सारे क्वेश्चंस जो है ना पी वाई क्यूज़ है, यानी कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, तो हमारे लिए इम्पोर्टेंट होते हैं। और इस बुक में विद एक्सप्लेनेशन भी दिया हुआ है ना, तो इससे जितने भी नए क्वेश्चंस बनेंगे उसकी भी यहाँ पर प्रैक्टिस हो जाएगी। तो आप लोग क्लास को स्टार्टिंग से लेकर के एंड तक कंप्लीट वॉच करना, बहुत कुछ यहाँ पर आपको नया सीखने को मिलेंगे और आप जो भी जानते हैं उसकी यहाँ पर बहुत ही अच्छे से प्रैक्टिस हो जाएगी। स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, महली और कंपट किस प्रजाति की शाखा है? देखो, आप अगर मुंडा जनजाति को अच्छे से जान लेते हैं, उसमें क्या-क्या रीति रिवाज, क्या कौन-कौन सी चीज़ें होती हैं, तो एक भी क्वेश्चन छूटने वाला नहीं है। तो जैसे कि यहाँ पर महली और कंपट यहाँ पर बोला गया है किस प्रजाति की शाखा है, तो ये मुंडा प्रजाति की शाखा है। और मुंडा जो जनजाति है ना, ये झारखंड की तीसरी सबसे बड़ी जनजाति है। पहली जनजाति कौन सी है? पहली सबसे बड़ी जनजाति जो है ये संथाल है, उसके बाद उरांव है दूसरी, तीसरी है मुंडा, देन चौथी है हो। इतना आपको याद रखना है। और हर एक क्वेश्चन के साइड में यहाँ पर कौन से एग्जाम में पूछा गया है ये मेंशन रहेगा, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। एक्सप्लेनेशन देखेंगे और यहाँ से भी क्वेश्चन बनते हैं। ओके, समस्त मुंडा जाति को दो अंतर्विवाही शाखाओं में विभक्त किया गया है। बड़ी शाखा को महली मुंडा कहा जाता है और छोटी जो शाखा है कोम्पाट मुंडा कहा जाता है। यानी कि आप यहाँ पर समझ सकते हैं कि मुंडा जो जनजाति है ना, इसको टू पार्ट में डिवाइड किया गया है। पहला है महली मुंडा, दूसरा है कोम्पाट मुंडा। महली मुंडा जो है ना, अपने आप को कोम्पाट मुंडा से श्रेष्ठ मानते हैं, किंतु वास्तविकता यह है कि कोम्पाट मुंडा जो है हिंदू धर्म से अधिक प्रभावित होकर के होने के कारण अपने आप को ही श्रेष्ठ मानते हैं। यानी कि आप एक तरह से समझ सकते हैं कि ये जो दोनों, जो महली मुंडा है, कोम्पाट मुंडा है, अपने आप को ये लोग श्रेष्ठ मानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर सेकंड नंबर है, रांची जिले में सबसे अधिक संख्या में से कौन सी जनजाति मिलती है? तो आपको यहाँ पर ना, जैसे कि वो संथाल जनजाति, उरांव जनजाति वाला में जिस वो उरांव जनजाति वाला मैं कराई थी, इससे पहले जो क्लास हुई थी उसमें भी सेम टाइप का क्वेश्चन था, लेकिन आपको ऑप्शन देखना होगा, अकॉर्डिंग टू ऑप्शन आप आंसर को चूज करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर रांची ज़िले में सबसे अधिक कौन सी जनजाति मिलती है? तो यहाँ ऑप्शन बी मुंडा, और मुंडा नहीं होता, इसकी जगह पर अगर उरांव होता तो ये राइट आंसर हो जाता। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, एक्सप्लेनेशन है यहाँ पर। मुंडा झारखंड में कोलेरियन समूह की एक सशक्त और शक्तिशाली जनजाति है। जैसे उरांव जनजाति जो है ना, ये किससे है, आ, कौन सी एक क्या था यहाँ, यानी कि द्रविड़ मूल की वो एक जनजाति है उरांव जनजाति। तो वैसे ही मुंडा जो है ये कोलेरियन समूह की एक सशक्त और शक्तिशाली जनजाति है। झारखंड में यह आबादी की दृष्टि से तीसरी सबसे बड़ी जनजाति है, जैसे कि मैं आपको यहाँ पर पहले बताई थी। मुंडा जनजाति के लोग मुख्य रूप से खूंटी, रांची, गुमला, सिमडेगा, लोहरदगा, पूर्वी तथा पश्चिमी सिंहभूम, हजारीबाग, लातेहार, धनबाद तथा सरायकेला खरसावां जिलों में पाए जाते हैं। लगभग हर एक जगह आप कहीं भी जाइएगा तो मुंडा जनजाति के लोग आपको मिलेंगे ही मिलेंगे। इनकी सर्वाधिक संख्या जो है ना खूंटी जिला में पाई जाती है। दिए गए विकल्प के अनुसार मुंडा जनजाति की संख्या रांची जिले में सर्वाधिक है। जैसे कि मैं आपको बताई ना, अकॉर्डिंग टू ऑप्शन आपको आंसर चूज करना है, तो यहाँ पर वही किया हुआ है। नेक्स्ट है यहाँ पर थर्ड नंबर क्वेश्चन, शासन एक स्थान है जहाँ मुंडा लोग क्या करते हैं? तो ये ऑब्वियस है, हर किसी को आ, आना चाहिए इसका आंसर। ऑप्शन फर्स्ट है यहाँ पर पूर्व पूर्वजों की अस्थियों को रखते हैं, कहाँ पर? शासन में। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर एक्सप्लेनेशन है, मुंडा समाज में मृत्यु होने पर लाश को दफनाने और जलाने की दोनों प्रथा पाई जाती है। ये हर एक में होता है और दफनाने की जो प्रथा है अधिक प्रचलित होती है ये मुंडा जनजाति में, है ना। और बहुत किसी में उनको मतलब जलाया भी जाता है। तो दफनाने की प्रथा सबसे अधिक प्रचलित कौन सी जनजाति में है? तो आंसर इज मुंडा जनजाति में है। कहीं कहीं बूढ़े बुजुर्ग और प्रतिष्ठित व्यक्तियों के शव को जलाया जाता है और मरने के बाद मरणोपरांत अस्थि कलश एक निश्चित स्थान में गाड़ दिया जाता है। इस स्थान को ससान कहते हैं। तो क्वेश्चन यहीं से बना था। ससान पर एक पत्थर रख दिया जाता है, इस पत्थर को ससान दिरी कहा जाता है। मेरे को याद है, दिरी मतलब पत्थर होता है, है ना, वो भाषा में। ससान मतलब उस जगह जहाँ पर अस्थि कलश को गाड़ दिया जाता है, रख दिया जाता है, उसी को ससान दिरी कहा जाता है। जो वहाँ उसके ऊपर में फिर पत्थर को रखा जाता है ना। इसे हड़गड़ी भी कहते हैं। देखो ऐसे ही क्वेश्चन बनेंगे। ससानदिरी कहा जाता है और इसी को ना हड़गड़ी भी कहा जाता है। और ससानदिरी ही मुंडा गांव की असली पहचान होती है, बिल्कुल। और अस्थि विसर्जन पौष माह के महीने में नई फसल के नई फसल की कटनी के बाद होता है। एक वर्ष की अवधि में मरे सभी व्यक्तियों की हड्डी ससान में गाड़ी जाती है। जंग टोपा कहते हैं इसको। तो आप एक्सप्लेनेशन को अच्छे से पढ़ लेंगे, वीडियो को पॉज करके और नोट डाउन कर ले कर रहे हैं तो आप इम्पोर्टेंट पॉइंट को लिखेंगे, एज इट इज़ आपको उतारना नहीं है। ओके, नेक्स्ट है यहाँ पर फोर नंबर क्वेश्चन, मुंडा ससान में क्या रखते हैं? तो हमने अभी जस्ट किया ऑप्शन सी, यहाँ पर पूर्वजों की हड्डियों को रखा जाता है। फाइव नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित जनजातियों में से कौन सा मृतकों की याद रखने के लिए ससानदिरी जगह है? ये जो ससानदिरी जगह है ये कौन से जनजाति करते हैं? ऑप्शन बी राइट आंसर होगा, जो कि है मुंडा।
सिक्स नंबर क्वेश्चन है, झारखंड में किस जनजाति का युवा गृह गीतिओरा के नाम से जाना जाता है? तो ये आंसर होगा ऑप्शन डी, जो कि है मुंडा है। मुंडा जनजाति के जो युवा गृह है उसको क्या कहा जाता है? गीती ओरा या फिर गीती ओड़ा भी कहीं कहीं रहेगा कहा जाता है। आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि संथाल जनजाति के युवा गृह को क्या कहा जाता है और उरांव जनजाति के युवा गृह को क्या, आ, क्या कहा जाता है। मैं इसलिए आपसे पूछ रही हूँ ना क्योंकि ये मैं कराई हूँ आप लोगों को, है ना। क्वेश्चन हम लोगों ने यहाँ पर डिस्कस किया हुआ है, तो आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे और अगर नहीं पता है ना तो आप चैनल पर विजिट कीजिएगा, आपको मिल जाएगा। थंबनेल में लिखा हुआ भी मिलेगा उरांव जनजाति से है कि संथाल जनजाति से है करके। अन्य जनजातियों की भांति मुंडा समाज में अविवाहित युवक तथा युवतियों के लिए अलग अलग युवा गृह का प्रावधान किया जाता है, जिसे मुंडारी भाषा में गीती ओड़ा कहा जाता है। मुंडा जनजाति का युवा गृह गीती ओड़ा एक प्रशिक्षण केंद्र या गुरुकुल की तरह होता है, जो मुंडा समुदाय के युवक और युवतियों को शिक्षित, दीक्षित, प्रशिक्षित करता है। वर्तमान समय में इसका प्रचलन नगण्य ही है, मतलब कम है इसका, है ना, जो युवा गृह होता है इसका। नेक्स्ट है यहाँ पर सेवन नंबर क्वेश्चन, मुंडा आबादी खुद को क्या डैश बताते हैं? तो ये क्या बताते हैं? होड़ों को बताते हैं। ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। एक्सप्लेनेशन है यहाँ पर, मुंडा अपने आप को होड़ों को कहते हैं। जैसे उरांव जनजाति के लोग अपने आप को कुड़ुक कहते थे ना, वैसे ही ये लोग होड़ों को कहते हैं, यानी कि इसका मतलब मनुष्य होता है। वह अपने को कोल कहलाना पसंद नहीं करते हैं। कोल ये लोग को अगर बोलते हैं ना तो मतलब बुरा लगता है, इस टाइप से, इस सेंस में यहाँ पे दिया हुआ है। यद्यपि मुंडा कहे जाने से उन्हें कोई आपत्ति नहीं थी, क्योंकि उनकी भाषा में इसका अर्थ है विशिष्ट व्यक्ति होता है। मुंडा का अर्थ क्या है पूछेगा तो विशिष्ट व्यक्ति होता है। एट नंबर क्वेश्चन है, झारखंड के रांची जिले में कौन सी जनजाति सबसे अधिक संख्या में पाए जाते हैं? तो मुंडा जनजाति। जैसे कि मैं आपको बोली थी ऑप्शंस के अकॉर्डिंग आपको करना है। तो यहाँ पर देखो इधर साइड में जनजाति है और रांची जिले में कुल जनसंख्या है। गोंड जो जनजाति है इसकी संख्या 923 है, असुर की 109 है, हो की 2176 और मुंडा की यहाँ पर आ, कितना होगा, तीन लाख दो सौ दस है, है ना। ये आपको याद रखना है, तीन लाख दो सौ दस है। नेक्स्ट है यहाँ पर नाइन नंबर क्वेश्चन, झारखंड की कौन सी जनजाति कौन सी जनजाति बसी हुई कृषि करती है? तो ये मुंडा जनजाति करते हैं बसी हुई बसी हुई कृषि। एक्सप्लेनेशन है, मुंडा जनजाति बसी हुई कृषि करती है, ये अस्थायी गाँव में निवास करती है तथा हल बैल की सहायता से खेती क्या करती है। और झारखंड राज्य में अधिकतर इन्हीं से खेती किया जाता है। सिंचाई का जो माध्यम है यहाँ पर कुआँ है, तालाब है, इसका प्रयोग करते हैं और इनका मुख्य व्यवसाय जो है कृषि है। संथाल जनजाति का भी मुख्य व्यवसाय क्या था? वहाँ भी कृषि ही था। कृषि के अतिरिक्त ये पशुपालन तथा जंगलों से वन्य पदार्थों का संग्रहण भी करती है। मुंडा समुदाय के लोग जो है ना ज़्यादातर धान की खेती करते हैं। नेक्स्ट है टेन नंबर क्वेश्चन, मुंडाओं के प्रमुख देवता कौन है? तो इनके जो प्रमुख देवता है ना सिंह बोंगा है। Option D will be the correct answer. और देख लेते हैं एक्सप्लेनेशन है यहाँ पर। मुंडा प्रकृति के पुजारी होते हैं, प्रति प्रकृति की यहाँ पर पूजा किया जाता है, जिनके धार्मिक विश्वास पर जीववाद, बोंगावाद, प्रकृतिवाद, टोटमवाद, टैबू, जादुई विश्वास जादुई विश्वास और पूर्वज पूजा की छाप है। मुंडाओं का सर्वश्रेष्ठ और सर्वशक्तिमान देवता जो है ये सिंह बोंगा हैं, जो सर्वव्यापी और निराकार हैं। और आगे है यहाँ पर इनकी पूजा प्रत्येक धार्मिक अवसर पर होती है। सिंह बोंगा पर सफ़ेद फूल, सफ़ेद भोग पदार्थ व सफ़ेद मुर्गा की बलि यहाँ पर चढ़ाई जाती है। और आगे है यहाँ पर मुंडा के जो ग्राम देवता होते हैं ना, उनको हातू बोंगा कहा जाता है। बोंगा मतलब होता है भगवान और हातू मतलब गांव होता है, तो हातू बोंगा कहा जाता है इनके ग्राम देवता को, जो पूरे गांव की रक्षा करता है। और देसावली गांव की सबसे बड़ी देवी है कुल देवता ओता बोंगा तथा पहाड़ देवता बुरु बोंगा है। और इनके जल देवता को यहाँ पर इकीर बोंगा कहा जाता है। इनका पुजारी को पाहन कहते हैं। तो याद रखना है आपको, गांव की जो सबसे बड़ी देवी होती है ये देशावली। उसके बाद कुल देवता जो होते हैं वो ओता बोंगा होता है होते हैं। और पहाड़ देवता जो है ये बुरु बुरु मतलब जंगल, बुरु बोंगा होता है जिनके, और इनके जल देवता जो है इनको इकीर बोंगा कहते हैं। तो यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन है, मुंडा जनजाति अपनी भाषा मुंडारी को क्या कहते हैं? तो मुंडारी भाषा को यहाँ पर होडो जगर कहते हैं। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा। एक्सप्लेनेशन है यहाँ पर प्रजातीय दृष्टि से मुंडा जनजाति को प्रोटो ऑस्ट्रेलॉइड श्रेणी में रखा गया है। मुंडा जनजाति की भाषा मुंडारी ऑस्ट्रो एशियाटिक भाषा परिवार के अंतर्गत में आती है। तो मुंडा जनजाति की जो भाषा है वो कौन से भाषा परिवार के अंतर्गत आती है पूछेगा, तो यहाँ पर मुंडारी ऑस्ट्रो एशियाटिक भाषा के परिवार में आती है। और ये भाषा जो है ना, भाषा को होडो जगर भी कहा जाता है।
ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है, मुंडा जनजाति में पाहन को दी जाने वाली लगान मुक्त भूमि को क्या कहा जाता है? तो ये डाली कटारी भूमि कहा जाता है, ठीक है। पाहन कौन होता है? जो पूजा पाठ करता है ना गांव की, उसे ही पाहन कहा जाता है। मुंडा समाज में पुजारी को पाहन, पुजारी को पाहन कहा जाता है, यानी कि पुजारी जो होता है पाहन होता है। और गांव की सुरक्षा तथा कल्याण के लिए पाहन ही देवी देवताओं को पूजा पाठ द्वारा प्रसन्न रखता है। जो पूजा करते हैं वही भगवान जी को प्रसन्न रखता है, खुश रखता है। पाहन का सहायक जो है ये पुजार या फिर पनभरा भी कहलाता है। ऐसे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जो पाहन होता है, और पाहन कौन होता है? पुजारी होते हैं जो पूजा पाठ करते हैं ना, तो उनके सहायक को पुजार कहा जाता है और पुजार को ही मनभरा कहा जा, जाता है। सॉरी, मन नहीं, पनभरा है, है ना, यहाँ पर पनभरा है। और पाहन को प्राप्त करने वाली लगान मुक्त भूमि को डाली कटारी भूमि भी कहा जाता है। और एक प्रकार की यहाँ पर एक प्रकार एक प्रकार की और सेवा भूमि पाहन को मिलती है, जिसे भूत खेता कहते हैं। इम्पॉर्टेंट है, जो भी यहाँ पर आपको पिंक कलर में लिखा हुआ दिख रहा है। और इस भूमि के ऊपर से गांव के भूत प्रेत की पूजा पाहन के द्वारा ही की जाती है। थर्टीन नंबर क्वेश्चन है, मुंडा आदिवासियों आदिवासी क्षेत्रों में गांव का डेस कहलाता है। तो गांव का क्या कहलाता है? हातू मुंडा कहलाता है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। एक्सप्लेनेशन यहाँ पर देखते हैं, बहुत ही बड़ा है। प्रत्येक मुंडा गांव में अपना जाति पंचायत होता है, जिसमें गांव के झगड़ों का निपटारा जो है ना ये ग्राम पंचायत करती है। इसका प्रधान जो है ये मुंडा होता है और वह गांव का मालिक भी होता है, जिसे हातू मुंडा भी कहा जाता है। यहाँ हो गया इतना। आगे है, हातू पंचायत का भी मुखिया होता है। इस पंचायत में पाहन एवं अन्य बुजुर्ग लोग रहते हैं। हातू पंचायत के अलावा कई गांवों प्रायः 10 से 20 को मिलाकर अंतर्ग्रामीण पंचायत बनती है, जिसे पढ़ा पंचायत भी कहा जाता है। इम्पॉर्टेंट है, अगर पूछेगा पढ़ा पंचायत किसे कहा जाता है, तो देखो हातू पंचायत के अलावा मतलब 10 से 20 गांव को मिला करके जो पंचायत बनती है ना, उसी को पढ़ा पंचायत कहा जाता है। और यह मुंडा का सर्वोच्च न्याय न्यायपालिका, कार्यपालिका और विधायिका माना जाता है। किसे? तो पढ़ा पंचायत को। इसका सर्वोच्च अधिकारी पढ़ा राजा होता है। कुछ मुंडा क्षेत्रों में पढ़ा राजा को मानकी भी कहा जाता है, है ना, मानकी भी कहा जाता है। हमारे साइड में मानकी बोला जाता है। और पढ़ा राजा के मदद के लिए दीवान, कोतवाल, पांडे, ठाकुर, लाल कर्ता, दरोगा आदि सदस्य होते हैं और मुंडा एवं मानकी का पद वंशानु, वंशानुगत होता है। तो ये मतलब वंशानुगत होता है, जैसे उनके पापा हैं तो अगला जो बनेगा वो उनका बेटा बनेगा, ऐसे करके वो हेरिडिटी यानी कि चलता रहता है ना। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है 2011 की जनगणना के अनुसार झारखंड में संथाल एवं मुंडा जनजाति का अनुपात कुल जनजातीय जनसंख्या के अनुसार कितना है? तो यहाँ पर रेशियो में बताना है। तो पहले क्या पूछा गया अनुसार संथाल एवं मुंडा, तो संथाल कितनी है यहाँ पर? थर्टी टू संथालों की जनसंख्या है, वहीं पर मुंडाओं की संख्या जो है कितनी है यहाँ पर फिफ्टीन है, याद रखना है आपको। और संथाल जनजाति जो है ना सबसे बड़ी जनजाति भी है। संथाल झारखंड की सर्वाधिक आबादी वाली अनुसूचित जनजाति है। 2011 की जनगणना के अनुसार इसकी कुल जनसंख्या जो है ना सत्ताईस लाख चौवन हज़ार सात सौ तेईस है। किसकी यहाँ पर बोला गया है तो संथाल की, है ना। आगे है जो झारखंड की कुल जान जनजातीय आबादी का thirty one point eight six percent है। संथालों की लगभग नाइन्टी सेवन परसेंट आबादी जो है ना ये, अच्छा ये नहीं होगा शायद, अच्छा यही है। ये कहाँ पर रहती है तो शहर में, गांव प्रतिशत आबादी गांव में एवं 97 परसेंट गाँव में और तीन प्रतिशत जो है ना ये शहर में निवास करती है। तो संथाल जनजाति में भी अगर आपको पूछा जाए कि कितने प्रतिशत आबादी जो है गांव में है तो वहाँ भी सेम ही यहाँ डेटा है, 97 परसेंट जो है ये गांव में रहती है और थ्री परसेंट शहर में रहती है। मुंडा झारखंड की तीसरी सबसे बड़ी सबसे अधिक आबादी वाली जनजाति है और 2011 की जनगणना के अनुसार इसकी कुल जनसंख्या बारह लाख उनतीस हज़ार दो सौ इक्कीस है। ये थोड़ा मुझे पढ़ने में दिक्कत होता है नंबर्स को। और जो झारखंड की कुल जनजातीय आबादी का 14.21 परसेंट है, ये आपको याद रखना है किसकी, तो यहाँ पर मुंडा जनजाति की बात की गई है। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है, मुंडाओं की पुरखा कहानियाँ एक मौखिक परंपरा का हिस्सा है, इस परंपरा को क्या कहा जाता है? तो सोसो बोंगा कहा जाता है। ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। मुंडाओं की पुरखा कहानियाँ एक मौखिक परंपरा का हिस्सा है जिसे सोसो बोंगा भी कहा जाता है और मुंडाओं की प्रसिद्ध कथा सोसो बोंगा बैलेट रूप में गढ़ी जा गढ़ी जाती है। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है यहाँ पर, मुंडा परंपरा का रिजगढ़ किस स्थल से संबंधित है? तो इस रिजगढ़ जो है ना ये रोहतास से संबंधित है, रोहतासगढ़ से संबंधित है ना। ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पर करेक्ट आंसर होना चाहिए। तो एक्सप्लेनेशन देखते हैं यहाँ पर, मुंडा परंपरा का जो रिजगढ़ होता है रोहतासगढ़ से संबंधित है। आर्यों आर्यों द्वारा मुंडाओं को पूरब की ओर खदेड़ने पर वे उत्तर उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ ज़िले में जा बसे एंड उत्तर भारत के दक्षिण भाग में बुंदेलखंड होते हुए मध्य भारत की ओर से बढ़े। बाद में आधुनिक रोहिलखंड, अवध और रोहतासगढ़ होते हुए झारखंड के छोटा नागपुर में आकर बस गए, जिसे शेखर भूम के नाम से कहा जाता है। ये भी आपको याद रखना है, शेखर भूम के नाम से किसे कहा जाता है। ऐसे क्वेश्चन पूछे तो आंसर आपको स्ट्राइक कर जाना चाहिए। इस प्रकार झारखंड में मुंडा जनजातियों का आगमन उत्तर पश्चिम भारत से हुआ है। तो आपको अगर पूछेगा कि मुंडा जनजाति का जो आगमन है वो कहाँ से हुआ है, ऑप्शंस होंगे तो उत्तर पश्चिम आपका करेक्ट आंसर होगा, उस उत्तर पश्चिम भारत से हुआ है। कहा जाता है कि सबसे पहले छोटा नागपुर में मुंडाओं का ही मुंडाओं का ही आगमन हुआ था। कब? तो 600 ईसा पूर्व में हुआ था, ऐसा कहा जाता है। तो यह तो आप लोग यहाँ पर एक्सप्लेनेशन को अच्छे से पढ़ लेंगे, है ना, क्योंकि क्वेश्चन कुछ भी पूछा जा सकता है। तो हमें अगर कंप्लीट इन्फॉर्मेशन होगा मुंडा जनजाति के बारे में तो कोई भी क्वेश्चन आएगा तो हम बहुत ही इजी वे में कर सकते हैं। नेक्स्ट जो हमारी क्लास होगी वो हो जनजाति से हम क्वेश्चंस को कंप्लीट करने वाले हैं, तो आप लोग कंटिन्यू बने रहना और अपने फ्रेंड्स में भी सेशन को शेयर कर देना। और अगर आप कंप्लीट वॉच किए हैं तो आप लोग सेशन को लाइक कर देना। ओके, और मिलते हैं फिर हम लोग नेक्स्ट सेशन में, जो हमारा टॉपिक होगा हो होगा हो जनजाति से जितने भी पी वाई क्यूज़ पूछे गए हैं।